Hello, welcome to the GATE Excellence. I am Dikshit. हम लोग टाइप of signals आज देखने जा रहे हैं। डिजिटल Communication के बेसिक्स अपन देख चुके हैं। पॉइंट ए से पॉइंट बी तक ट्रांसमिशन किसी भी इंफॉर्मेशन का Communication कहलाता है। अब वो किसी फॉर्मेट में हो, किसी सिग्नल के फॉर्मेट में होगा। अब वो कौन-कौन से Signals होते हैं ये अपन आज देखेंगे, राइट। तो शुरुआत करते हैं टाइप of signals की इस सीरीज़ में। सबसे पहला क्वेश्चन यही होता है कि सिग्नल क्या है। अपन सिग्नल सिग्नल तो कर रहे हैं, सिग्नल भेजेंगे सिग्नल भेजेंगे, सिग्नल एग्जैक्टली है क्या? तो ये डेफिनेशन आप लोग ज़रूर पढ़ लीजिए, आगे भी काम आती है। सबसे पहले तो ये समझ लीजिए, किसी भी सर्किट में वोल्टेज और करंट ये दो एलिमेंट तो होती हैं, ठीक। मतलब वोल्टेज और करंट अलग-अलग होते हैं किसी भी सर्किट में। तो different voltage and currents in the electrical network और द इलेक्ट्रिक सर्किट और device which can be further described as क्या क्या, द प्रोसेस ऑफ चेंजेस। सबसे पहले इसको अंडरलाइन किया हुआ है, ध्यान में देना, process of changes of certain physical quantity. ये मैं सिग्नल की डेफिनेशन बात कर रहा हूँ। The process of changes of certain physical quantity और state of a physical object over certain period of a time. एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड है, उसमें कुछ फिजिकल क्वांटिटी का चेंजेस होना, उस प्रोसेस को अपन सिग्नल कहते हैं। या फिर state of a physical object, कि अभी एक पर्टिकुलर फिजिकल ऑब्जेक्ट जैसे रेजिस्टेंस के अक्रॉस क्या वोल्टेज है या उसके थ्रू क्या करंट जा रही है, वो सिग्नल को अपन, उसको अपन सिग्नल कह सकते हैं, या उसकी डेफिनेशन में ये चीज़ें आएगी। मतलब किसी भी फिजिकल ऑब्जेक्ट का state over a certain period of time, यानी सपोज स्टार्टिंग से एक सेकंड से लेकर पाँचवें सेकंड तक इस पर्टिकुलर डिवाइस के थ्रू क्या करंट रही, क्या वोल्टेज रहा या क्या उसमें चेंजेस आए, तो वो फिजिकल क्वांटिटी जो होती है वो होती है सिग्नल। तो ठीक, तो डिफरेंट वोल्टेज एंड करंट किसी सर्किट में होते हैं, उसमें क्या क्या चेंजेस आते हैं, तो उसको अपन ने ये दिखा दिया कि the process of changes of certain physical quantity over a certain period of time, ये जरूर ध्यान में रखना। इसको अपन टेक्निकली बोलेंगे टाइम डिपेंडेंट, यानी टाइम का function, the function of time, ये जरूरी है। अगर फंक्शन ऑफ टाइम नहीं डिफाइंड है तो आप किसी को किस रेफरेंस से बात करेंगे। जैसे आपको अगर दो अलग-अलग, अ, पर्सन हैं, उनकी हाइट आपको मेज़र करनी है, तो कौन बड़ा है कौन छोटा है वो एक दूसरे के रेफरेंस से पता चलेगा। और वो ज़रूरी है कि दोनों किसी एक पर्टिकुलर इक्विवेलेंट स्टेट पे खड़े हों, राइट। यानी एक स्टेज है लकड़ी का या कुछ ऐसी जगह है जहाँ पर दोनों की एक, अ, हाइट अगर मेज़र की जाए तो उनका रेफरेंस जो है, यानी वो जहाँ पर खड़े हैं वो एक जैसा होना चाहिए, एक ही होना चाहिए, तभी आप एग्जैक्टली रिजल्ट पता कर पाएंगे। तो ये पीरियड ऑफ टाइम या ये जो टाइम है वो एक फंक्शन है, यानी टाइम के रेफरेंस में फिजिकल क्वांटिटी में क्या क्या चेंजेस आते हैं किसी भी सर्किट में या किसी भी डिवाइस में, वो सिग्नल कहलाता है। तो सिग्नल का मतलब आप लोग समझ चुके होंगे, right. They are use for the purpose of visualization. अच्छा, अब सिग्नल का मतलब क्या, जैसे मैंने आपको फर्स्ट क्लास में बताया था कि जैसे एक particular top of the hill पे कोई व्यक्ति खड़ा है और अपना गांव उसका नीचे से आ, नीचे है और उसको कोई मैसेज भेजना वहाँ तक, तो उसने कुछ विजुअलाइजेशन की कुछ चीज़ें अपने पास रख रखी थी। सपोज बहुत बड़ा कोई गोल आ, साइकिल का, जैसे मान लो साइकिल तो अब हुई है उस ज़माने में, तो मान लो ऐसा कुछ लकड़ी का गोल चक्र या कुछ ऐसा जिससे वो दिखा के ये बताएगी मेरे को इस पर्टिकुलर चीज़ की ज़रूरत है या मेरे को कोई मदद की ज़रूरत है, या वो कुछ ऐसी पर्टिकुलर आवाज़ निकाले, तो ये सब चीज़ें सिग्नल में आएगी। तो सिग्नल क्या क्या काम करता है? They use for the purpose of visualization, registration and transmission of the message, यानी आपको मैसेज को ट्रांसमिट करने के लिए हो सकता है साउंड की ज़रूरत पड़े, हो सकता है विजुअलाइजेशन की ज़रूरत पड़े, ये सब काम सिग्नल के थ्रू होते हैं। और सिग्नल खुद क्या है कि एक पर्टिकुलर क्वांटिटी में चेंजेस का नाम, ठीक, यानी over a certain period of time. जैसे आ, कोई मैसेज भेजना है मुझे और मैंने उसका कोड बना दिया कि मैं अगर तीन बार विसल ब्लो करूं, विसल बजाऊं, तो मुझे इस चीज़ की ज़रूरत है। तीसरी बार के बाद कंटिन्यूसली चौथी बार, पांचवी बार और छठी बार मैंने बजा दी, यानी तीन बार और कंटिन्यूसली बजा दी, तो मुझे बहुत ज़्यादा मदद की ज़रूरत है और मुझे अब आप ये ये चीज़ें लेकर किसी को भेजिए, कुछ इस तरह से, जैसे मैं तो एक एग्जांपल दे रहा हूँ। तो ये जो टाइम पीरियड हुआ, यानी तीन कंसेक्यूटिव विसल्स, फिर मैं थोड़ी देर ही रुका और वापस तीन कंटिन्यूसली कंटिन्यूसली विसल, तो ये एक टाइम पीरियड यानी सर्टेन टाइम पीरियड इसका रेफरेंस हो गया और उससे मेरा मैसेज चला गया। ये का ये चीज़ें सारी अपन इसी डिजिटल Communication में भी करते हैं, Analog Communication में भी करते हैं। यानी विजुअलाइजेशन, रजिस्ट्रेशन या ट्रांसमिशन किसी भी मैसेज का ये सिग्नल करते हैं, यानी सिग्नल का काम ही है ये, राइट। आगे चलते हैं। Signal can be carrier of a different information, जैसा मैंने अभी बताया ये क्या इन्फॉर्मेशन कैरी करेगा कि मदद की जरूरत है एटसेट्रा। तो अपन टेक्निकली बात करें तो electric, magnetic and acoustic signals, right, ये ये सिग्नल्स को ये कैरी करेगा डिफरेंट इंफॉर्मेशन को लेते हुए। यानी ऐसा अगर मैं इलेक्ट्रिकल सिग्नल भेजा तो इलेक्ट्रिकल सिग्नल वोल्टेज या करंट की फॉर्मेट, जिसको अपन वोल्टेज सिग्नल करंट सिग्नल बोलते हैं, तो वो ये बताएगा कि फलाना सिग्नल पाँच वोल्ट का है और ये पर्टिकुलर करंट एक एम्पियर की है, तो ये एक इन्फॉर्मेशन हुई।
सिमिलरली मैग्नेटिक कितने फ्लक्स का है, एकॉस्टिक साउंड वेव को बोलते हैं, कितने डीबी का है या कितनी उसकी साउंड की तीव्रता है, ये सारी इंफॉर्मेशन एक सिग्नल बियर करता है। And it contains the information parameters. बस एम्पलीट्यूड कितना है, पाँच वोल्ट दस वोल्ट, ये एम्पलीट्यूड कहलाता है। फ्रीक्वेंसी कितनी है, फेज कितना है, पल्स विड्थ कितनी है, पल्स विड्थ ही एग्जैक्टली फेज आएगा आगे। तो ये सब चीज़ें इंफॉर्मेशन कैरी करता है कौन, ये सिग्नल। और सिग्नल क्या करता है, it is use to analyse the behaviour of electronic circuit और measure the change changing electrical values. मतलब आपने एक रेजिस्टेंस लगाने पर आपकी जो सप्लाई थी, सपोज आपके पास एक ये सर्किट है, ये सप्लाई दे रहा है सपोज दस वोल्ट का, और आपने एक रेजिस्टेंस लगा दिया, दो लगा दिए, एक इधर लगा दिया, फिर एक और लगा दिया, कुछ इस तरह से मैंने खूब सारे सर्किट बना रेजिस्टेंस लगा दिए और इनको सर्किट यानी क्लोज लूप बना दिया। सर्किट की डेफिनेशन तो आप लोगों को पता ही है, किसी भी क्लोज्ड पैरामीटर, क्लोज्ड डिवाइसेज जो कि एक क्लोज सर्किट बनाए, क्लोज पैरामीटर बनाए, उसको नेटवर्क बोलते हैं। तो नेटवर्क की डेफिनेशन में क्लोज्ड लूप आना चाहिए, उसी को सर्किट या नेटवर्क बोलते हैं। तो सर्किट और नेटवर्क एक ही चीज़ है, राइट। तो उसमें क्लोज लूप होना जरूरी है, तभी वो सर्किट होगा। तो दस वोल्ट था। अब क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं, it is to use use to analyse the behaviour of electronic circuit और टू मेजर। अब इस सर्किट के बिहेवियर में क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं, जैसे सपोज ये एक ओम का है, ये हो सकता है दस ओम का हो। तो अगर मैं इनकी वैल्यूज़ को चेंजेस कर रहा हूँ, जैसे दस वोल्ट, फिर मैंने सौ वोल्ट को पचास वोल्ट लगाया, तो ऑब्वियसली इनके अक्रॉस वोल्टेज और करंट में चेंजेस आएंगे, ठीक। के वी एल के सी एल आप लोगों ने पढ़ा होगा। ऑल दो बाद में अगर इनका मैं क्लोज लूप के अक्रॉस वोल्टेज या करंट लूँ तो समेशन उनका जीरो आएगा अलजेब्रिक सम। लेकिन अगर वन ओम, टेन ओम और भी कुछ चीज़ें जिनकी रेजिस्टेंस या कैपेसिटर लगा दिया आपने, उनके अक्रॉस वोल्टेज क्या है, उनके अक्रॉस करंट क्या है, वो चेंजेस भी ये सिग्नल के थ्रू ही पता चलेगा। कौन सा सिग्नल देगा, यहाँ पे तुमने वोल्ट मीटर लगाया मेजर करने के लिए पैरेलल में, तो वो वोल्ट मीटर सिग्नल दे देगा इसके अक्रॉस इतना वोल्टेज है। तो ये सब कुछ सिग्नल के बारे में हुआ। आप ये ध्यान रखना, it is use to the process of change of certain physical quantity, ये सिग्नल होता है। तो एक सिग्नल के जनरल डेफिनेशन थी, इतना सब कुछ अपने को सफिशिएंट है अगर अपन GATE का एग्जाम दे रहे हैं। लेकिन अगर बेसिक्स आप दे रहे हैं, आगे ई एस वगैरह फाइट करते हैं, तो ये ज़रूरी है कि अपन सिग्नल्स की कुछ और मतलब क्या उसकी क्वांटिटी हो सकती है, कैसे उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्या क्या काम आता है, इन्फॉर्मेशन कौन सी बियर करता है, ये बताओ। अगले स्लाइड की तरफ चलते हैं। The most basic division of the electrical signals is the division into analog and digital. तो जो सबसे बेसिक डिवीजन है वो है analog and digital. Analog signal और डिजिटल सिग्नल, इन दोनों की आपको सामने तस्वीर दिख रही है। एनालॉग सिग्नल वो होता है, इसको मैं बोल सकता हूँ continuous in time and continuous in amplitude. आप किसी भी पॉइंट पे ले लीजिए, वोल्टेज की वैल्यू कुछ ना कुछ है और टाइम ऑब्वियसली ये सारे टाइम, ये सपोज टाइम कांस्टेंट है, ये वाली एक्सेस है तुम्हारी टाइम की और ये तुम्हारी एक्सेस है एम्पलीट्यूड की, तो हर एक टाइम इंस्टेंट पे इनकी डिफरेंट वैल्यूज है। डिजिटल सिग्नल को देखते हैं। Digital signal continuous time continuous amplitude है क्या? देखो ये है ज़ीरो, डिजिटल में दो ही चीज़ें होगी, ज़ीरो और वन, यानी ये एम्पलीट्यूड है ज़ीरो वोल्ट या और ये है वन वोल्ट या ज़ीरो एम्पियर वन एम्पियर। अब तुम्हारा ये पर्टिकुलर जो इतना टाइम ड्यूरेशन है ये कांस्टेंट है, यानी इसका एम्पलीट्यूड वन वोल्ट ही है। सपोज मैं इसको मानूँ टी वन और इसको मानूँ टी टू, तो टी वन से टी टू के बीच में जो जो इंस्टेंट थे उन पे इनकी वैल्यू वन वोल्ट ही है, लेकिन यहाँ पर क्या था, कंटिन्यूसली एम्पलीट्यूड भी चेंज हो रहा था, तो ये कंटिन्यूस टाइम तो रहेगा क्योंकि टाइम तो कंटिन्यूसली चल रहा है, लेकिन डिस्क्रीट एम्पलीट्यूड क्योंकि कहीं पर वन वोल्ट है कहीं पर ज़ीरो वोल्ट है। तो एनालॉग और डिजिटल सिग्नल की मेन ब्रॉडली क्लासीफाई अगर अपन करें तो एनालॉग और डिजिटल ये दो सिग्नल के क्लासिफिकेशन होते हैं। और भी क्लासिफिकेशन है उसको अपन अगली स्लाइड में देखते हैं। एनालॉग सिग्नल आपको बता दिया कंटिन्यूस वैल्यूज एंड टाइम, दोनों वैल्यूज का मतलब एम्पलीट्यूड जो अपन ने पिछले में देखा, तो दोनों के लिए कंटिन्यूस ठीक है। डिजिटल सिग्नल में होता है discrete in values and time, क्योंकि जीरो और वन और टी नॉट से टी वन तक तो एक ही वैल्यू है, तो उसको अपन कह सकते हैं discrete in time and discrete in amplitude. लेकिन परफेक्टली वो नहीं होगा क्योंकि इसको अपन टाइम तो कंटिन्यूसली चल ही रहा है, तो इसको continuous time discrete in values भी कह सकते हैं। तो कहीं के पर ये लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन आप इसको continuous time and discrete in values ये लिखेंगे तो ज़्यादा बेटर। सैंपल्ड सिग्नल क्या होता है? ये कंटिन्यूस इन वैल्यूज़ होते हैं लेकिन डिस्क्रीट इन टाइम होते हैं। देखिए इधर सैंपल्ड की दे रखी है आपको। सैंपल सिग्नल क्या क्या काम करता है या कैसे काम करता है वो देखिए। आपके पास ये एक एनालॉग सिग्नल था और आपने इन डिफरेंट वैल्यूज़ पर, ये टाइम की वैल्यूज़ है ऑब्वियसली और ये तुम्हारा एम्पलीट्यूड है या जिसको यहाँ पे वैल्यूज़ लिखा है। अब इन इन पॉइंट्स पे क्या कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यूज़ है, तो ये वाले पॉइंट्स जो हैं ये वाले पॉइंट्स कहलाएंगे सैंपल्स, दिस वन। तो जितने वैल्यूज़ है ये वाली, ये सारी वैल्यूज़ अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग वैल्यूज़ को दे रही है, उनको अपन क्या बोलते हैं, सैंपल। यानी आपके पास अगर ये सिग्नल है और आपको मैं इस सिग्नल को इसमें कन्वर्ट कर दूं, तो continuous time discrete in amplitude अपने को मिल जाएगा। डिजिटल सिग्नल क्या था? केवल ये था, वैल्यूज कंटिन्यूसली चल तो रही थी लेकिन दो वैल्यूज थी, ज़ीरो वन या फिर इस केस में माइनस वन और वन। कहने का मतलब ये सैंपल सिग्नल भेजेंगे, ये मैं आपको आगे की भी बात बता रहा हूँ। सैम्पलिंग का मतलब ये होता है नमूना लेना। जैसे आप कपड़ा लेने गए तो पूरा का पूरा थान ना लेकर के उसका कुछ कपड़ा लेकर के काट सकते हैं, सपोज एक मीटर या सपोज कुछ चार पाँच इंच। अब वो कपड़ा आप अपना जिसको भी आपको यूज़ लेनी है या आपको दिखाना है वो आपने उसको चेक कर लिया काफ़ी तरह से, बिल्कुल सही है। या कुछ कोई भी क्वांटिटी ले लीजिए, चावल गेहूँ कुछ भी, तो उसका सैंपल आप लोग लेते हैं और उसको चेक कर लेते हैं कि सेटिस्फाई हो जाते हैं, तो फिर आप उसको बड़ी पूरा अपने उसमें ले लेते हैं क्वांटिटी में जितना आपको चाहिए। तो सैंपल का मतलब ये हुआ, मैं अगर इस पूरे सिग्नल को कहीं पे सेंड करूँ, बजाय इसके इन इन पॉइंट्स पर, यानी ये पर्टिकुलर इसके रेफरेंस में ये सारी वैल्यूज़ है, यानी टी वन पे ये वैल्यू, टी टू पे ये वैल्यू, टी थ्री पे जो भी वैल्यू, तो इन सब वैल्यूज़ को अगर मैं भेज दूँ तो मुझे इस वाले सिग्नल से कम मेहनत पड़ेगी, चाहे डेटा में ले लो, चाहे बैंडविड्थ में ले लो, चाहे पावर में ले लो, तो ये सैम्पलिंग आगे काम आएगी। तो सैंपल का मतलब हो गया कि एग्जैक्टली सिग्नल जो अपने पास अवेलेबल है उनके कुछ कुछ पॉइंट्स, यानी उनके कुछ कुछ डेटाज लेना, that is the call the sample signal. Then quantized signal, ये एग्जैक्टली ये सिग्नल है जो कि आपके डिस्क्रीट सिग्नल को, जो तुम्हारा कंटिन्यूस सिग्नल था उसको डिस्क्रीट में कन्वर्ट करता है। आप इसको ऐसा समझ लो, एनालॉग से डिजिटल में कन्वर्ट करने के प्रोसेस को क्वांटाइजेशन कहते हैं। अब हुआ ये कि आपको पास यहाँ पे जो सैंपल वैल्यू आई थी, जैसे ये पॉइंट है, ये सारे पॉइंट्स हैं, इनको मैंने क्या किया, बस सिंपली टच कर दिया और वापस मेरे को लगभग लगभग वही सैंपल, वही सिग्नल मिला जो कि मेरा सेंड था, जो कि जो कि सैम्पलिंग से पहले था, राइट। तो सैम्पलिंग को वापस रिकवर करने वाले के लिए भी क्वांटाइजेशन काम आता है। अदरवाइज इसका जो पॉपुलर नोन है that is called the analog to digital conversion. अब इसमें क्या करते हैं एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्जन, अभी शॉर्ट में समझ लीजिए। आपने कुछ लेवल्स डिसाइड कर दिए और उन लेवल्स के नाम दे दिए कि अगर तुम्हारा सैंपल इस पर्टिकुलर रेंज में पड़ेगा तो इसके लिए मैंने इसको कोड दे दिया ज़ीरो ज़ीरो। मैं फॉर एग्जांपल आपको सिंपल समझा रहा हूँ, क्वांटाइजेशन जब प्रोसेस आएगा तब अपन इसको समझेंगे डिटेल में। अब आपका अगर सैंपल इसके इस लेवल के बीच में कहीं लाई करता है, जैसे सपोज यहाँ पे लाई करेगा इन दोनों के बीच में, तो ये वाला सैंपल विल बी कंसिडर्ड, और इसके लिए मैंने इसको नाम दे दिया ज़ीरो ज़ीरो वन।
ठीक, यानी कुछ इस तरह से कोडिंग कर दी मैंने। तो अगर मेरा सैंपल यहाँ पे है तो मैंने इसको नाम दे दिया वन ज़ीरो या कुछ भी, two bit, three bit, four bit, ये डिपेंड करेगा जितना भी अपना कन्वर्जन अपन करना चाहता है। तो क्वांटाइजेशन का मतलब सिंपल अभी इतना ही समझ लीजिए कि आपको एनालॉग से डिजिटल में कन्वर्ट करना है अपने सिग्नल को। डिजिटल का मतलब डिजिट्स ज़ीरो वन के फॉर्मेट में, राइट। तो ये एक टाइप ऑफ signals की बात थी। एक और फर्दर आपके टाइप ऑफ सिग्नल को अभी समझ लेते हैं जो कि अपने उसमें काम आती है, किसमें, Communication के प्रोसेस में। Periodic, aperiodic, deterministic and random और एनर्जी एंड पावर। अब इसमें ध्यान ये दीजिएगा, पीरियोडिक और अपीरियोडिक सिग्नल वो Signals होते हैं, जैसे पीरियोडिक सिग्नल का मतलब क्या हुआ कि एक सिग्नल एक पर्टिकुलर टाइम के बाद वैसा का वैसा रिपीट हो रहा है। ये सिग्नल, ये इसकी एक साइकिल हुई, ठीक, इसका टाइम पीरियड टी नॉट, ठीक। अब इस पूरे सिग्नल को तो मैं क्या रिप्रेजेंट करता हूँ, एक्स ऑफ टी। देखो मैंने सबसे पहले अभी आज की लेक्चर की सबसे पहले स्लाइड में सिग्नल की डेफिनेशन के वक्त बताया कि फंक्शन ऑफ टाइम यानी एक over a period of time क्या चेंजेस इन एनी वैल्यूज। तो जो पीरियड ऑफ टाइम है वो अपना रेफरेंस है। तो फंक्शन ऑफ सिग्नल हमेशा किसी टाइम का फंक्शन होगा। तो एक्स ऑफ टी यानी एक सिग्नल है जो कि टाइम का फंक्शन है, ये अपना टाइम हो गया। अब क्या हो रहा है, ये सिग्नल है टी नॉट, इसकी एक साइकिल तक ये एग्जैक्टली इस तरह से आया। अब अगर ये सिग्नल पीरियोडिक है तो इस पर्टिकुलर यानी टी नॉट वापस जब वापस आ जाएगा तो जिसको अपन बोलेंगे ये टी नॉट और जीरो से लेकर ये टू टी नॉट, तो टी नॉट टाइम के बाद में वो फिर वैसा का वैसा रिपीट हो तो अपन इसको बोलेंगे कि भाई साहब ये पीरियोडिक सिग्नल हो गया। लेकिन वो वैसा रिपीट ना हो और यहाँ पे कोई दो साइकिल आ जाए इस इसी टाइम ड्यूरेशन में, तो अपन इसको बोलेंगे ये पीरियोडिक सिग्नल नहीं है, ये अपीरियोडिक सिग्नल है। तो इसकी डेफिनेशन मैथमेटिकल फॉर्म में क्या लिखते हैं कि अगर x of t exactly equal to x of t plus t naught, इसका मतलब ये हुआ कि एक्स ऑफ टी ही एक्स ऑफ टी ही टी नॉट के बाद भी आ रहा हो, यानी x of t plus t naught, तो ये टी नॉट क्या हो गया बेसिकली पीरियड। अगर मैं दो सेकंड बोलूँ, चार सेकंड बोलूँ, दो मिनट, दो घंटे, जो भी, तो x of t plus two क्या शो करेगा कि दो टाइम यूनिट के बाद में, दो मिली सेकेंड, दो सेकेंड जो भी आपने ले रखा है, उसके बाद में वापस एक्स टी आ जाएगा। तो x of t is equals to x of t plus t naught is the exactly mathematical representation of periodic signal. यानी कोई सिग्नल पीरियोडिक है कि नहीं, ये उसका फॉर्मूला हो गया। तो any signal x is periodic if it satisfies the following condition. ये कंडीशन क्या होगी, x of t is equals to x of t plus t naught.
For all values of t, t is equals to time and t naught is equals to constant. तो ये हो गया पीरियड। तो पीरियड ऑफ एक्स टी क्या है, ये देखो इन्होंने लिख भी दिया, smallest value of T naught for which condition is, ये ध्यान दीजिएगा, smallest value of T naught, कम से कम वैल्यू जिसके लिए सिग्नल रिपीट होता हो। यानी ऐसा नहीं आप कहेंगे कि साहब ये सिग्नल चल रहा है हमारे पास बहुत लंबी देर तक, तो मैं कौन सा टी पीरियड लूँ, क्योंकि ये पर्टिकुलर टाइम के बाद भी वापस रिपीट तो हो ही रहा है। तो smallest value of T naught जिसके लिए एक्स टी वापस खुद को रिपीट करे, दैट इज द पीरियोडिक। और ये वाली चीज़ नहीं सेटिस्फाई करे, यानी ये कंडीशन नहीं सेटिस्फाई करे, वो सारे सिग्नल अपीरियोडिक। अगला क्लासिफिकेशन है डिटर्मिनिस्टिक एंड रैंडम। इसका तो नाम से ही पता चल रहा है। डिटर्मिनिस्टिक मतलब जिसको डिटरमाइन किया जा सके वो deterministic. It is a signal about which there is no uncertainty with respect to its value at any time. Past, present, future, कहीं ना कहीं पे इसकी वैल्यू होगी होगी, और अगर आपने इसको मैथमेटिकल फॉर्मेट में लिख दिया तो इसको आप रिप्रेजेंट कर सकते हो। That is called the deterministic signal. It can be modelled, जैसा लिखा है, completely specified function of time, यानी जो आपने मैथमेटिकल में लिखा, suppose x of t is equals to sinusoidal of t, आपने ये लिख दिया तो साइन को बना सकते हैं अपन। वो सारे जि-, जितने भी सिग्नल जिनको आपने लिखा है उनको आप रिप्रेजेंट कर सकते हो, that is called the deterministic. Example sinusoid, exponential. Random signal, दो signal for which some degree of uncertainty before it actually occurs. हाँ, इनको रैंडम सिग्नल है, मतलब इनको एग्जैक्टली ज़रूरी नहीं कि ये ऐसा ही बनेगा। सपोज आपने किसी साउंड सिग्नल को सुना, जैसे गिटार को सुना या किसी तबले को सुना, आपको पता है कि तबले को सुनने के बाद आपने उसको कन्वर्ट कर दिया इलेक्ट्रिकल सिग्नल में, उसकी वेवफॉर्म देख ली कि ऐसी ऐसी आती है। ज़रूरी नहीं है कि अगली बार वो जब तबला बजेगा उसी सुर में है या उसी अपनी जो भी उनकी स्केल है वो वैसी की वैसी जनरेट करे, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं। बस कुछ डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी तो रहेगी रहेगी। रैंडम का मतलब ये आप ऐसा भी समझ लीजिए जैसे बिजली का चमकना, कोई ज़रूरी नहीं है कि बिजली सेम फॉर्मेट में ही चमकेगी या उसकी जो पहले चमकी थी वैसी की वैसी दूसरी बार चमकेगी। लेकिन हाँ, ऐसा होता है कि एक उसका रहता है कि भाई इस तरह से इसकी तीव्रता इतनी रहेगी, इसकी फेज़ फ्रीक्वेंसी हो सकता है इसके आसपास रह सकती है। तो आप एक जैसे भूकंप आता है तो उसकी रिक्टर स्केल आपको पता होती है कि भाई तेज आएगा तो हमने इसको ऐसा आठ नौ का मान लिया, कम आएगा तो इतना, मीडियम का इतना, तो आपको एग्जैक्टली नहीं पता। तो रैंडम सिग्नल वो सारे सिग्नल जिनको आपको अनसर्टेनिटी लगे, आप जिनको कह सकते हैं कि अनसर्टेन है, राइट। तो रैंडम में डिटर्मिनिस्टिक हो गया। एनर्जी एंड पावर सिग्नल, यहाँ पे क्या कन्फ्यूजन होता है कि एनर्जी सिग्नल पता कैसे चलेगा क्या है। तो अभी डेफिनेशन आप पहले ध्यान दीजिए। A signal whose energy is finite and power is zero.
यानी एक सिग्नल है जिसकी एनर्जी अगर फाइनाइट है और पावर उसका ज़ीरो है, पावर का मतलब एवरेज पावर, अगर वो ज़ीरो है तो वो सिग्नल एनर्जी सिग्नल है। जैसे स्क्वायर पल्स है तो आपके पास एक सिंपल स्क्वायर पल्स है, अगर आप उसका एनर्जी निकालेंगे सिंपली तो वो एक फाइनाइट एनर्जी आएगी और उसकी पावर क्योंकि दोनों तरफ सेम है तो इसकी एवरेज पावर जितनी इधर है उतनी दूसरी तरफ होगी, तो ये ज़ीरो हो जाएगी। तो इस तरह से अगर आपके पास कोई मिलेगा that is the energy signal because energy is finite and power is zero. A signal which decays exponentially has finite energy, so it is energy. और दूसरा सिग्नल जैसे सपोज ये तो एक स्क्वायर हुआ, अगर कोई डीके हो रहा है एक्सपोनेंशियली तो ऑब्वियसली उसकी फाइनाइट एनर्जी है तभी वो डीके हो रहा है। अगर इनफाइनाइट एनर्जी होती तो वो डीके नहीं होता। तो फाइनाइट एनर्जी के लिए एक निशान ये हो गया कि अगर वो डीके एक्सपोनेंशियली वो एनर्जी सिग्नल होगा, और क्योंकि उसके पास फाइनाइट एनर्जी होगी, और जीरो होने पर क्योंकि वो डीके हो रहा है तो उसकी पावर जीरो होनी हुई, तो ये दूसरा उसका चेक पॉइंट हो गया। थर्ड पॉइंट क्या हो जाएगा, the power of energy signal is zero, ये बता ही दिया मैंने अपने फर्स्ट में। क्यों होता है? Because of dividing finite energy by infinite time और लेंथ। क्या हुआ, आपको जैसे एनर्जी निकालनी है, ठीक यही है ना, the power of energy is zero. क्यों पावर ज़ीरो क्यों हुआ ये बता रहा है। आपके पास एक फाइनाइट एनर्जी है, ठीक, अगर मैं उसको टाइम से डिवाइड करूं तो P is equals to E by T, जो कि T कितना है इनफाइनाइट, तो किसी भी चीज़ को इनफाइनाइट से डिवाइड करने पर you will get the zero. तो ये तीन चेक पॉइंट्स हैं जिससे पता चलेगा कि कोई सिग्नल एनर्जी सिग्नल है कि नहीं। वापस देख लीजिए, एनर्जी फाइनाइट होगी, पावर जीरो होगा। एग्जाम्पल इसका स्क्वायर पल्स से अपन देख सकते हैं। अगर एनर्जी फाइनाइट है तो दूसरा उसका निशान होगा कि वो डीकेज होगी एक्सपोनेंशियली, और एक्सपोनेंशियली डीके होने का मतलब पावर तो जीरो होनी होगी, और एनर्जी फाइनाइट ही है क्योंकि तभी वो डीके हो रहा है, इनफाइनाइट होती तो वो डीके नहीं होता। और थर्ड पॉइंट वो ज़ीरो क्यों होगा, क्योंकि आप जब किसी पावर को, ये तुम्हारे पास एनर्जी थी और इसको टाइम से डिवाइड करेंगे तो टाइम तुम्हारा है इनफाइनाइट, टाइम मतलब लेंथ कितनी देर तक वो तुम्हारा सिग्नल है वो है इनफाइनाइट, तो वो ऑब्वियसली ज़ीरो देगा, तो ये पावर की वैल्यू ज़ीरो होगी किसी भी एनर्जी सिग्नल के लिए। पावर सिग्नल्स क्या होते हैं, इसका जस्ट उल्टा होता है, देखे कैसा, उसमें पावर तो फाइनाइट होगी, यानी जो जो सिग्नल है वो तो फाइनाइट के होंगे, जैसे एनर्जी सिग्नल है तो उसमें एनर्जी फाइनाइट, पावर सिग्नल है तो पावर फाइनाइट, लेकिन इसमें ये ध्यान रखना एनर्जी इज इनफाइनाइट, ये एक पॉइंट है। तो एनर्जी वाले में पावर ज़ीरो होगी, लेकिन पावर सिग्नल में एनर्जी इनफाइनाइट होगी। जो जो नाम के सिग्नल है वो वो तो फाइनाइट ही होंगे, समझ गए। जैसे एनर्जी सिग्नल है तो एनर्जी फाइनाइट, पावर सिग्नल है तो पावर फाइनाइट। बस ध्यान ये रखना है कि एनर्जी में पावर ज़ीरो हो जाती है, उसका रीज़न इन्होंने बता दिया, क्योंकि आप जब एनर्जी को टाइम से डिवाइड करेंगे तो टाइम तुम्हारे पास इनफाइनाइट होने से किसी भी चीज़ को इनफाइनाइट से डिवाइड करेंगे यू विल गेट ज़ीरो. और सिमिलरली पावर सिग्नल में पावर फाइनाइट लेकिन एनर्जी इनफाइनाइट है।
क्यों? Power signal is not limited in time, means it exist from beginning to end and and it never ends. इसका मतलब ये हुआ पावर सिग्नल एक टाइम लिमिटेड सिग्नल नहीं होता है, यानी उसको एक पर्टिकुलर टाइम में आप नहीं बांध सकते, it will goes on. Example इसका है साइन वेव, इसकी इनफाइनाइट लेंथ है, so it's a power signal क्योंकि उसकी लेंथ और ये चलता ही रहता है, ठीक है। तो उसकी पावर तो हो गई फाइनाइट क्योंकि आप एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद तक पावर निकाल सकते हैं, जीरो नहीं है पावर, पावर तो फाइनाइट है, लेकिन एनर्जी इनफाइनाइट लेंथ तक चलेगी, इसलिए उसकी एनर्जी इनफाइनाइट है। तो that is the main definitions of the energy and power और चेक पॉइंट्स कि क्या कैसे बताया जा रहा है, इसकी डिटेल और इसमें समझ में आ जाएगी। देखो वर्क का मतलब क्या होता है, वर्क मतलब कार्य जिसको हिंदी में कहते हैं, that is transfer of energy. मैं एनर्जी को ट्रांसफर कर रहा हूँ तो ये करना जो है वो काम है, यानी वर्क है। अब पावर क्या है? The rate at which energy is being transferred from one object to another या फिर converted from one form to another form. आपको पता है ना, energy can neither be created nor be destroyed, तो एनर्जी तो हमेशा लिमिटेड ही होगी। किसमें? पावर सिग्नल, एनर्जी सिग्नल में। अब क्या हो रहा है कि जैसे जैसे टाइम अगर इंक्रीज होता है तो पावर सिग्नल में वो एनर्जी इनफाइनाइट होती जाएगी। तो वर्क और पावर की डेफिनेशन समझ लीजिए। वर्क का मतलब होता है ट्रांसफर ऑफ एनर्जी, आप ट्रांसफर कर रहे हैं। पावर का मतलब होता है rate at which it is being transferred from one form to another form या one object to another object. तो पावर तो हो गया कि रेट, ट्रांसफर की रेट, और simply transfer of energy called the work. अब देखो, energy is a measure of how much work can be done without any consideration. भाई एनर्जी वो है कि आपने वर्क कर लिया विदाउट कंसिडरेशन, कितना काम किया। आगे देखिए, of how long it takes to accomplish the work, और उसने कितना टाइम लिया। तो आपने काम without consideration, energy is what a measure of how much work can be done, कितना काम हुआ, without any consideration of how long, बिना ये सोचे हुए कि कितनी देर तक ये काम चला। That is called the energy. ये एनर्जी मेजरमेंट का एक तरह से टूल हो गया। एनर्जी क्या करता है? It is a measure of how much work can be done without consideration of how long it take to accomplish the work. Power क्या है? Power is the measure of how quickly, rate आ गया ना, क्विकली मतलब rate at which it is being transferred, energy एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में जा रही है, यानी वो तो ट्रांसफर हुई simply, that is simply work. Power है रेट एट विच, यानी how quickly the work is done. So it is time dependent function, क्योंकि अपने को टाइम देखना है, एक सेकेंड में हुई, दो सेकेंड में हुई, तो जो तुम्हारा पावर है वो हमेशा टाइम डिपेंडेंट है। लेकिन power signal अभी जस्ट देखा ना, power signal is not limited in time. Limited और डिपेंडेंसी दोनों अलग चीज़ें हैं, यानी आप इसको एक टाइम में नहीं बांध सकते, दैट इज़ द लिमिटेशन। और टाइम पे डिपेंड नहीं करता है, दैट इज़ इंडिपेंडेंट। लेकिन power signal is the time dependent function, क्योंकि मुझे रेट पता करनी है कितनी जल्दी मैंने काम किया, ठीक। तो पावर क्या मेजर करता है, it is the measure of how quickly the work is done. और एनर्जी क्या मेजर करती है, how much work can be done without any consideration of how long it takes to accomplish. तो ये दोनों में डिफरेंस है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा। सेकंड नेक्स्ट है, power may be measured at any point in time. क्यों? क्योंकि पावर तो, तो रेट है ना, कितनी देर तक आपको काम किया ये टाइम डिपेंडेंट है, तो किसी भी टाइम पर आप पावर निकाल सकते हैं। लेकिन एनर्जी निकालने के लिए आपको एक स्लॉट चाहिएगा कि एक बजे से लेके दो बजे तक मैंने कितना काम किया, तो ये एक स्लॉट हुआ। तो power may be measured at any point in time while energy has to be measured during a certain time period. तो एनर्जी को एक टाइम पीरियड चाहिएगा, तभी वो मेजरमेंट बता सकती है कि ये इसको एक टाइम पीरियड में मेजर किया जा सकता है। एट एनी पॉइंट तो पावर ही मेजर होगा। नेक्स्ट है, a signal can not be both energy and power. किसी भी सिग्नल को या तो आप कह सकते हैं या एनर्जी है या फिर कह सकते हैं पावर है, दोनों नहीं हो सकता, क्योंकि इस डेफिनेशन से पता चल रहा है। क्या डेफिनेशन थी कि एनर्जी तो फाइनाइट है और पावर जीरो हो तो एनर्जी सिग्नल है, पावर फाइनाइट है और एनर्जी इन्फिनाइट है तो वो पावर सिग्नल है। तो कोई भी सिग्नल, ये दोनों सिग्नल तो हो ही नहीं सकते, क्योंकि यहाँ पे पावर जीरो है यहाँ पे पावर फाइनाइट है। तो दो, कोई भी सिग्नल पावर सिग्नल हो सकता है या एनर्जी सिग्नल हो सकता है, या दोनों में से कोई भी नहीं हो सकता, नाइदर एनर्जी नॉर पावर। ये ध्यान दीजिएगा, a signal can not be both energy and power, ये तो क्लियर हो गया, but it may be neither energy nor power signal. ना तो सिग्नल एनर्जी सिग्नल है ना पावर सिग्नल है, मतलब दोनों ही नहीं हो सकते, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन एक सिग्नल दोनों पावर और एनर्जी हो ऐसा तो बिल्कुल ही जरूरी पॉसिबल ही नहीं है। जनरली ये एक जनरल टर्म है कि जितने भी पीरियोडिक Signals होते हैं वो पावर सिग्नल, तो आप इसको याद ऐसा रखें, P for periodic, P for power. Periodic का मतलब आपको बता ही दिया, ये पर्टिकुलर टाइम के बाद खुद को रिपीट करे तो ये पीरियोडिक सिग्नल है। तो जितने भी पीरियोडिक Signals हैं, देखो मैंने पीरियोडिक का एग्जांपल ये दिया, इसका मतलब आप ये मत समझना कि केवल साइन वेव ही है। कोई भी सिग्नल किसी भी फॉर्मेट में पीरियोडिक हो सकता है। तो जितने भी पीरियोडिक सिग्नल है वो पावर सिग्नल होते हैं इन जनरल, और जितने भी अपीरियोडिक Signals होते हैं वो एनर्जी सिग्नल होते हैं। क्यों एनर्जी Signals होते हैं? क्योंकि अपीरियोडिक में किसी भी समय वो उसको रिपीट कर सकते हैं, एनर्जी एक पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन को मांगती है। तो जितने भी अपीरियोडिक वो energy, P for periodic, so P for power. तो periodic signals are power signals, aperiodic signals are energy signals in general, right.
Power of energy signal is zero, ये अपन ने पहले भी फर्स्ट उसमें डेफिनेशन में देख ही लिया। And energy of power signal is infinite. तो हमेशा ये ध्यान रखें, अगर पावर सिग्नल की बात करें तो पावर सिग्नल में पावर फाइनाइट होगी, एनर्जी सिग्नल बात करें तो एनर्जी भी फाइनाइट होगी। लेकिन एनर्जी सिग्नल में पावर ज़ीरो हो जाता है और पावर सिग्नल में एनर्जी इनफाइनाइट हो जाती है। ये लास्ट में इस पॉइंट से वापस बता दिया। अब एग्जैक्टली टाइप of signals हो चुके हैं, अब मेन वापस Communication पे आते हैं। डिजिटल Communication में क्या एग्जैक्टली चल रहा है, तो दो तरह के Signals और पढ़ लेते हैं जिनका नाम है base band and pass band. देखो बेस बैंड का मतलब तो ये होता है कि जो सिग्नल जैसा प्रोड्यूस हुआ है उसको वैसा भेजना, that is called the base band transmission also. तो बेस बैंड मतलब जिस सिग्नल से उसकी बेस है वो उसका बैंड है, यानी जैसा वो जनरेट हुआ है वैसा। बैंड पास या पास बैंड दोनों एक ही नाम है। वो Signals हैं जिनको आपने बनाया है। कैसे बनाया? इंफॉर्मेशन तो जनरेट हुई, जैसे जैसे मैंने स्पीक स्पीच सिग्नल है, जैसे मैंने बोला वो बोल गया। अब वो मेरा जो ओरिजिनल सिग्नल है जिसको मैं मैसेज सिग्नल कहता हूँ, मॉड्यूलेटिंग सिग्नल कहता हूँ या इंफॉर्मेशन सिग्नल कहता हूँ, उसको मैंने किसी कैरियर के ऊपर सुपर इम्पोज किया और उस कैरियर के पैरामीटर्स यानी एम्पलीट्यूड, फ्रीक्वेंसी या फेज चेंजेस किए और उसको फिर कैरियर को भेजा। आगे जाके फिर मैंने वापस उसको डीमॉड्यूलेशन वगैरह सब कुछ किया और रिसीव किया मेरा सिग्नल जो मैंने भेजा था। तो रिसीवर पे अलग सिग्नल रिसीव हुआ, ट्रांसमिशन पे अलग, ट्रांसमीटर पे आपने अलग सिग्नल भेजा। अलग सिग्नल का मतलब इधर से पाँच किलो हर्ट्ज भेजा, उधर भी पाँच किलो हर्ट्ज ही मिलेगा, मतलब इंफॉर्मेशन सेम रहेगी। आपने यहाँ पे जो सिग्नल भेजा है वो डायरेक्टली भेज दिया तो बेस बैंड, और किसी कैरियर के साथ भेजा तो पास बैंड। या इस स्लाइड में ये समझने की ज़रूरत है, डिटेल अपन देखेंगे इसकी और। तो अभी बेस बैंड से शुरू करते हैं। The signal generated from the information source, ठीक है, जैसे जनरेट हुआ, it can be combination of two or more than two signals. मतलब हो सकता है आ, ये वॉइस सिग्नल हो, ऑडियो हो, वीडियो हो। जैसे वीडियो में वॉइस और मोशन दोनों सिग्नल होते हैं, आवाज़ भी आती है, आप देख भी पाते हैं, तो हो सकता है कि ये कोड भी उसमें साथ में भेजा हो, तो एक से ज़्यादा सिग्नल हो सकते हैं। इट कैन बी एनालॉग और डिजिटल, कुछ कोई भी तरह का फॉर्मेट ले सकता है ये। टाइप of signals अपन ने देख ही लिया। If the base band signal is transmitted directly, जैसे ही आपने डायरेक्टली भेजा, it is known as base band transmission. मतलब यहाँ पे कोई तरह का मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर यूज नहीं हो रहा है, जैसा था वैसा भेज दिया। तो ये तभी भेजा जा सकता है जब आपके पास शॉर्ट डिस्टेंस हो और आप लो फ्रीक्वेंसीज पे काम कर रहे हो। तो बेस बैंड ट्रांसमिशन में ज़्यादा कुछ समझने का नहीं, केवल लॉन्ग डिस्टेंस पे आप जाएंगे तो फिर मॉड्यूलेशन की जरूरत पड़ेगी जो कि बैंड पास में आएगा। बेस बैंड में तो सिंपल शॉर्ट डिस्टेंस पे अगर आपको भेजना हो, आपकी आवाज़ में इतनी तेज़ी है या आपके सिग्नल में इतनी कैपेबिलिटी है, यानी वो इतना पावर लिए हुए है, इतनी एनर्जी लिए हुए कि वो ट्रांसमिट हो सके दूसरे पॉइंट तक विदाउट एनी मॉड्यूलेशन, तो उसको अपन बोलते हैं बेस बैंड ट्रांसमिशन। ठीक, अब पास बैंड में चलते हैं। तो पास बैंड कैसे काम करेगा?
If signal is transmitted over the channel, अगर मैंने चैनल का यूज़ लिया है, no one as the band pass transmission, channel का तो सब जगह यूज़ लेंगे, यानी अब चैनल का मतलब मॉड्यूलेशन, नॉइस, ये सब चीज़ आ गई। तो चैनल से सब, चैनल के पहले क्या था, इनपुट ट्रांसड्यूसर, ट्रांसमीटर, फिर चैनल आएगा। तो अगर मैंने चैनल यूज़ ले लिया, इसका मतलब मैंने ट्रांसमीटर यूज़ लिया और इनपुट ट्रांसड्यूसर भी यूज़ लिया ही होगा। तो ट्रांसमीटर यूज़ लिया तो वहाँ पे मॉड्यूलेशन होता है। तो ये सब चीज़ें अगर कर ली तो अब पास बैंड की तरफ अपन बढ़ रहे हैं। तो अब नाम आता है मॉड्यूलेटेड सिग्नल किसको कहते हैं। तो अभी modulating signal, information signal, base band signal सब एक ही नाम है, ध्यान दीजिए। तो when modulating signal is imposed upon carrier signal, तब उसका नाम क्या हो जाएगा, मॉड्यूलेटेड सिग्नल, यानी अब उसमें मॉड्यूलेशन आ चुका है। The modulated signal has fixed band of frequencies around a carrier frequency. अगर मैं एक कैरियर फ्रीक्वेंसी ले लूँ, ये सौ किलोहर्ट्ज़ की, और एक एक किलोहर्ट्ज़ का मेरे पास बेस बैंड ट्रांसमिशन इसके ऊपर इम्पोज किया है, तो ये सौ प्लस एक और सौ माइनस एक, यहाँ पे एक साइड बैंड्स बन जाएंगे, जो कि कहलाता है, ये पर्टिकुलर कहलाता है पास बैंड या बैंड पास। तो modulated signal has a fixed band of frequencies around carrier frequency. तो ये तो होगी कैरियर फ्रीक्वेंसी और इसके दोनों तरफ ये फिक्स बैंड बनेंगे। अब इनको कहते हैं, इसलिए इसको बोलता है पास बैंड। तो ये होता है लोअर साइड बैंड, ये होता है अपर साइड बैंड। सपोज इसका एग्जांपल देखें, मान लो एक पाँच किलो हर्ट्ज की तुम्हारे पास मॉड्यूलेटिंग सिग्नल है जिसको भेजना है। अब मैंने इसको सुपर इम्पोज किया पाँच सौ किलो हर्ट्ज पे, ठीक। तो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन करने पर दो साइड बैंड जनरेट हो जाते हैं, एक तो होता है 500 माइनस फाइव किलो हर्ट्ज पे और एक होता है 500 प्लस फाइव किलो हर्ट्ज पे, यानी चार सौ पंचानवे और पाँच सौ पाँच किलो हर्ट्ज, ये उसकी रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी होगी या पास बैंड होगी, ठीक। So the A M F frequencies from 495 to 505 kilohertz, these shows the band pass types. Band pass transmission is used at high frequency and for the long distance. Long distance होगा तो आपको मॉड्यूलेशन की ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी। तो ये यहाँ तक अपन ने देखा है कि band pass, pass band, base band क्या होता है। बैंड पास और बैंड पा-, पास बैंड तो एक ही चीज़ होगी। बेस बैंड का मतलब सिंपल, जैसा जनरेट हुआ वैसा भेजा विदाउट मॉड्यूलेशन। लेकिन अगर आपने मॉड्यूलेशन यूज़ कर लिया, इसका मतलब आप पास बैंड की तरफ हैं। पास बैंड का मतलब वहाँ पे एक बैंड ऑफ फ्रीक्वेंसीज होगी जहाँ पर आपको काम करना है, और वो band of frequencies carrier frequencies के अराउंड होगी, fix band of frequencies around the carrier frequency. तो ये ध्यान में दीजिएगा, कैरियर फ्रीक्वेंसी के दोनों तरफ कितनी कितनी, जितनी तुम्हारे मॉड्यूलेटिंग सिग्नल की फ्रीक्वेंसी है। तो सपोज फाइव किलो हर्ट्ज मेरा मॉड्यूलेटिंग सिग्नल था, तो 500 इसकी सेंटर फ्रीक्वेंसी होगी, 500 से 5 कम और ज़्यादा, यानी 495 एंड 505, ये उसकी पास बैंड होगी, यानी ये वाला बैंड सीधा के सीधा ट्रांसमिट होगा। तो this is all about the pass band transmission and pass band signals. तो टाइप ऑफ सिग्नल्स हो गए, नेक्स्ट क्लास में अपन और आगे देखेंगे। Thank you.